परिचय चातरो इस अध्याय के पहले भाग में हमने समावय अप्ता और रासाइनी कभी क्रियाओं की क्रियाविधी की मूल भूद संकलपनाओं के बारे में पढ़ा था आज हम कारबनिक योगिकों के शोधन के विधियों के बारे में पढ़ेंगे शोधन की कुछ विधियां और्थव पातन, वन लेखन, आस्वन आदी है सर ये और्धर्व पातन क्या है? कुछ धोस पतार्थ गर्म करने पर बिना द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए सीधे ही कैसी अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं चलो, अब कोई मुझे बताएगा कि ये वन लेखन क्या है? सर, वन लेखन किसी कार्बनिक मिश्रण में से अशुधियों को अलग करने और उसके विश्रेशन की एक विधी है बहुत अच्छे आरियन, अब हम शोधन की विधियों का अध्ययन विस्तार से करेंगे इस अध्याय में आप कार्बनिक योगिकों के शोधन और उनके मौतरात्मक और गुणात्मक विश्रेशन का अध्ययन करेंगे उत्येशे इस पार्ट के अंत में आप निम्र करने में सक्षम हो जाएंगे कार्बनिक योगिकों के शोधन की विधियों का वर्डन करना कार्बनिक योगिकों के गुणात्मक विशलेशन को समझना मात्रात्मक विशलेशन का वर्डन करना कार्बनिक योगिकों के शोधन की विधियां कारवनिक योगिकों के शोधन की विभनिविधियां निमने लिखे थें ओर्थवपातन यानि सब्लिमेशन क्रिस्टलन यानि क्रिस्टलाइजेशन आस्वन यानि डिस्टिलेशन विभेदी निशकर्शन यानि डिफ्रेंशियल एक्स्ट्रैक्शन और वन लेखन यानि प्रोमोटोग्राफिग अब हम एक एक कर सभी के बारे में विस्तार से जानेंगे उर्धवपातन कुछ थोस पदार्थ गर्म करने पर बिना द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए सीधे ही कैसी अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं इसे उर्धवपातन कहते हैं इसका उप्योग उर्धवपातनिय कार्भनिक योगिकों को दूसरे अशुद्य योगिकों जो उर्धवपातनिय नहीं है उनसे प्रथक करने के लिए किया जाता है अशुद्य कार्भनिक योगिकों को चिद्रित एस बेस्टास की चादर से ढकी हुई एक प्याली में रखकर गर्म किया जाता है जिसके उपर एक उल्टी फनल यानि कीप रखी जाती है कीप के स्थंब में कपास भरा जाता है गर्म करने पर ठोस योगिक का वो इससा जो उर्थवपातित हो जाता है एस बेस्टास की चादर के चिद्र से गुजर कर कीप की ठंडी दीवार में संगनित हो जाता है अशुद्धियां जो उर्थवपातित नहीं होती है प्याली में ही रह जाती है क्रिस्टिलन ठोस कार्वनिक योगिकों के शोधन का ये सबसे समान नितरिका है ये विधी जिस उप्युक्त विलाइक में ये कार्वनिक योगिक मिलाए जाते हैं उसमें इनकी विलेताओं में नहित अंतर पर आधारित होती है अशुद्ध पदार्थ पाउडर के रूप में होते हैं इन्हें किसी विलाइक के साथ एक फ्लास्क में गर्म किया जाता है विलाइक की मात्रा केवल गर्म करने पर पदार्थ के खुलने के लिए परियाप्त होनी चाहिए अब ये गर्म संत्रिप्त विलियन गर्म पानी की कीप से छान लिया जाता है बाहरी कीप में परिचालित किये जाने वाला गर्म पानी विलियन को गर्म रखता है और कीप ही के अंदर क्रिस्टली करन नहीं हो पाता यह गर्म निसियंद बीकर में ठंडा किया जाता है बड़े-बड़े क्रिस्टल्स फ्राथ होते हैं और इन क्रिस्टलों को निसियंद में से निसियंदन के माध्यम से प्रथक कर लिया जाता है आसवन आसवन द्रवों के शोधन की एकविदी है जिसके द्वारा द्रव मिश्रण में से उनके विविन घटकों से अलग-अलग किया जाता है एक फ्लास्क में द्रव मिश्रण को कर्म करने पर द्रव में उपस्तेद कम कौथनांक वाले घटकों का वाश्पी करण शुरू हो जाता है वाश्प को संगनित्र की जाहता से संगनित करके प्राप्द द्रव को क्राही में एकत्र कर लिया जाता है द्रव मिश्टन के वे घटक जिनका कौतनांग उच्च होता है बात में वाश्पित होते हैं और इन द्रवों को अलग एकत्रित किया जा सकता है प्रभाजी आस्वन जब दो द्रवों के कौतनांग एक दूसरे के काफिक करीब होते हैं तब साधरन आस्वन काम नहीं करता है इस दशा में एक प्रभाजी कौलम कव्योग किया जाता है जो एक लंबी नली के रूप में होता है और इसमें उपर जाती हुई वाजब और नीचे आते हुए द्रव के मार्ग में अवरोध प्रतान किया जाता है ए और बी द्रवों के मिश्रण को एक फ्लास्क में लिया जाता है जिनके कौतनांग प्रमशा 370 केल्विन और 380 केल्विन है फ्लास्क को गर्म करने पर एकी ज्यादा वाजब प्राप्त होती है और बी की वाजब कम प्राप्त होती है प्रभा की कौलम में जैसे जैसे वाजब उपर उठती जाती है आंशिक रूप से संखनित द्रव नीचे गिरता है बी की वाजब एकी वाजब की तुल्ना में जल्दी संखनित होती है और जो वाजब उपर जाती है उसमें एकी माद्रा ज्यादा होती है संखनित द्रव नीचे गिरता है और उपर उठती वाश्प से टक्रा कर पुना उश्मा लेकर वाश्पित होता है जिसमें बी के अणों की खपत होती है प्रभागी कॉलम में ये क्रमिक प्रक्रिया चलती रहती है जिसके परिणाम सरूप कॉलम के शीर्ष पर बचने वाली वाश्प मुख्यता एक ही होती है जबकि फ्लास्क में बचने वाला द्रव भी का होता है निम्नदा पर आस्वन ये विधी उन द्रवों के लिए प्रयोक्त होती है जो अपने कॉथनां के निकट अब घटित हो जाते हैं प्लास्क की मुख्य करदन में एक लंबी केशिका नली यानि कैपलिरी लगा दिया जाती है और बगल की दूसरी करदन में धर्मामीटर लगा दिया जाता है बगल की ट्यूब संगनित्रिस से जोड़ती जाती है जो दूसरे छोर पर ग्राही से जुड़ी होती है ग्राही एक पम से जुड़ी होती है जो दबाव को कम करता है कम दबाव के साथ द्रव कम तापमान पर उबलने लगता है जिससे तापमान अब घटन ताप तक नहीं पहुँच पाता है उधारण ग्लिस्रॉल अपने कौतनाग 563 केल्विन पर अब घटन के साथ उबलता है पर यदि दबाव 12 मिलिमीटर तक कम कर दिया जाए तो ये 453 केल्विन पर बिना अब घटन के उबलने लगता है भाप आसवन इस विधी का प्रयोग उन पदार्थों के शोधन के लिए किया जाता है जो भाप में वाश्प शील और पानी में अमिश्रणिये होते हैं ये विधी के सत्थ पर आधरित है कि कोई द्रव उस तापमान पर उबलना शुरू करता है जब उसका वाश्प दाब वायू मंडलिये ताब के बराबर हो जाता है और दो अमिश्रणिये द्रवों का वाश्प दाब तो अतंत्र द्रवों के वाश्प दाब के योग के परापर होता है अशुद्ध योगिक में लगातार भाब प्रवाहित की जाती है जो की आस्वित करने के लिए अवशक है भाब द्रव को कर्म करती है और जल को भी संघनित करती है कुछ समय बाद जल और द्रव का मिश्रण उबलना शुरू कर देता है क्योंकि मिश्रण का वाश्पदाब वायो मंडलिये ताफ के बराबर हो जाता है इस इक्षण में ताफमान पदार्थ के कौतनांग या जल के कौतनांग से कम होता है द्रवों और पाने के इस मिश्रण को संघनित कर ग्राही में एक अत्र कर लिया जाता है जिसे आसानी से अलग-अलग किया जा सकता है विभेदी निशकर्शन जब कार्बनिक योगिक किसी जली ये विलियन में उपस्दित होता है तब उस कार्बनिक योगिक को ऐसे विलाइक का उपयोग करके निशकर्शित किया जाता है जिसमें कार्बनिक योगिक की विलेता जल की अपेक्षा अधिक होती है और ये विलाइक जल में हमिश्रणिय हो यदि कार्बनिक योगिक की उस विलेन में गुलंशीलता कम होती है तो योगिक की सुक्ष ममादरा का निशकर्शन करने के लिए विलाइक की बड़ी मात्रा की आविशक्ता होती है। ये विधी सतत निश्कर्शन कहलाती है। वन लेखन वन लेखन शोधन की एक ऐसी विधी है जिसे किसी मिश्रन के अव्यवों को प्रथक करने, कारवनिक पदार्थों की पहचान करने और उनकी शुधता की जाँच करने के लिए उपियोग में लाया जाता है। वन लेखन का वर की करन अधिशोशन वन लेखन वितरन वन लेखन अधिशोशन वन लेखन अधिशोशन वन लेखन विभेदक अधिशोशन के सिध्धांद पर आधारित है। जिसके अनुसार विभेदी योगिक भिन अन्शों में किसी विशिष्ट अधिशोशक जैसे ठोस सिलिका या एलूमिना जेल पर अधिशोशित होते हैं। विभेदी अधिशोशन के सिध्धांद पर आधारेत दो प्रकार की वनलेखन तक्निकें निम्नलिकेत हैं। कॉलम या स्थम्भ वनलेखन और पतली परत वनलेखन। कॉलम वनलेखन इस विधी के अंतरगत विभेन घटकों के मिश्रण को जब स्टार्च या चार गोल जैसे अधिशोशक से भरे हुए कॉलम से होकर गुजारा जाता है। तब विभेन घटक आंशिक या फून रूप से अधिशोशक के द्वारा अधिशोशित हो जाते हैं। और तब वे उप्युक्त विलायक जिसे निक्शालक कहते हैं उसकी मदद से अलग किये जा सकते हैं। पतली परत वनलेखन। इसमें एक अधिशोशक की पतली परत को किसी उप्युक्त आधार पर फ्हलाया जाता है। जैसे कांच की प्लेट। ये कांच की प्लेट पतली परत वनलेखन प्लेट या क्रुम प्लेट कहलाती है। योगिकों के मिश्रान का जिससे अभयवों को प्रथक करना है एक छोटा सा बिंदू TLC प्लेट के एक छोर पर लगा दिया जाता है। अब प्लेट को कुछ उंचाई तक विलाइक से भरे हुए बंद जार में डुबो दिया जाता है। जैसे जैसे विलाइक ग्लास की प्लेट में आगे बढ़ता है, मिश्रान के अभयभी अपने अधिशोशन की तिर्वृता के आधार पर प्लेट पर उपर की तरफ चड़ने लगते हैं। गती में भिन्यता की कारण विप्रथक हो जाते हैं। मिश्र्ण के हर योगिक के सापेक्ष अधिशोशन को मंदन गुणत आर एफ मान के द्वारा प्रदशित किया जाता है। इसे निम्न प्रकार से निकाला जा सकता है। RF पराबर आधार रेखा से योगिक के पढ़नी की दूरी X बटे आधार रेखा से विलाइक की आगे तक की दूरी Y वितरन वन लेखन वितरन वन लेखन एक तरह से कागस वन लेखन है जिसमें विशिष्ट प्रकार का कागस जिसे क्रोमेटोग्राफी कागस कहा जाता है उप्योग में लाया जाता है इस कागस के छिद्रों में जल अनू बंध जाते हैं जो इस्थिर प्रावस्था का कारे करते हैं प्रोमेटोग्राफिक कागस के आधार पर मिश्रन का बिंदू लगाकर जार में लटका दिया जाता है। जार में कुछ उंचाई तक उप्युक्त विलायक या विलायकों का मिश्रन भरा होता है जो गतिशील प्रावस्था का कारी करता है। विलाएक पेपर की पट्टी पर उपर की ओर पड़ता है और बिंदू के उपर प्रवाहित होता है। विभिन्य योगिकों का दू प्रवस्थाओं में वित्रण। भिन्य भिन्य होने के कारण ये अलग-अलग दूरी तक जाते हैं और प्रथक हो जाते हैं। इस प्रकार वि कर्मन के विलियन को छड़क कर देखा जा सकता है कार्बनिक योगिकों का गुनात्मक विशलेशन कार्बन और हैट्रोजन की पहचान कार्बनिक योगिकों को कौपर दो ऑंकसाइट के साथ तेज गर्म किया जाता है उत्पन्न हुई गैसों को परकनली के अंदर निरजल कर दिया जाता है यदि कार्बन उपस्तित होता है तो ये कार्बन डायोकसाइट बनाता है जो चूने के पानी को दो दिया कर देता है अभी क्रियाएं निमनिलखित हैं कार्बनिक योगिकों में उपस्तित कार्बन कौपर दो ऑंकसाइट के साथ अभी क्रिया करके कौपर और कार्बन डायोकसाइड बनाता है। उत्पन हुई कार्बन डायोकसाइड केल्शियम हाइड्रोकसाइड से अभिक्रिया करती है। जिससे वो दूद्या हो जाती है। जो उस कार्बनिक योगिक में कार्बन की उपस्तिती को सूचित करता है। यदि कार्बनिक योगिक में हाइडोजन उपस्तित है तो ये पानी की वाश्प बनाता है जो निर्जल कॉपर सिल्फेट से गुजर कर C-U-S-O-4-5-H-2-O बनाती है जिससे उसका रंग नीला हो जाता है अभी क्रियाएं निमने लिखे थें कार्बनिक योगिक की हाइडोजन कापर दो आउकसाइड से अभी क्रिया करके कॉपर और पानी बनाती है उत्पन पानी निर्जल कॉपर सिल्फेट से क्रिया करके C-U-S-O-4-5-H-2-O बनाता है जिससे उसका रंग नीला हो जाता है अन्ने तत्वों की पहचान कार्बनिक योगिकों में उपस्तित नाइटोजन, सल्फर, हैलोजन और फास्फोरस जैसे अन्ने तत्वों को लैसे परिक्षण के द्वारा पहचाना जा सकता है कार्वनिक योगिकों में उपस्तित तत्वों को सोडियम धातू के साथ संगलित करने पर ये तत्व संयोजी रूप से आइनिक रूप में परिवर्थित हो जाते हैं अभी क्रियाएं निमने लिखित हैं जब सोडियम कार्बनिक योगिकों में उपस्तित विभिन तत्वों के साथ क्रिया करता है तब ये सोडियम सनलगन निश्कर्ष बनाता है। जिसका रंग नीला होता है। सल्फर के लिए परीक्ष यदि कार्बनिक योगिक में सल्फर उपस्तित है तो इसे सोडियम सनलगन निश्कर्ष जो की सोडियम सल्फाइट है उसको सोडियम नाइट्रोप्रोसाइट के साथ अभी क्रित करने पर सल्फर की उपस्तिती के कारण जो बैगनी रंग आता है उसके द्वारा उसे पहचाना जा सकता है। यदि पीला अवक्षेप बनाता है जो की अमोनियम हाइट्रोकसाइट में अल्प उपस्तिती को दर्शाता है। यदि नाइट्रोजन या सल्फर की संभवना होती है तो परीक्षन के पूर्व सोडियम सनलगन निश्कर्षन को दो मिनट तक उबाला जाता है जिससे HCN और H2S के साइनाइड और सलफाइड विक्डित हो जाएं जो परीक्षण में बाधा हुद्पन करते हैं फॉस्फोरस के लिए परीक्षण इसी कार्बनिक योगिक में फॉस्फोरस की उपस्तिती का फता लगाने के लिए उस कार्बनिक योगिक को सोडियाम पराउक्साइड के साथ गर्म किया जाता है बने हुए विलियन को सांद्र नाइट्र कमल के साथ उभाल कर अमोनियम मॉलिब डेट मिलाया जाता है फीले रंग का अवक्षे फॉस्फोरस की उपस्तिती को प्रदशित करता है मातरात्मक विशलेशन कार्बन और हाइडोजन कार्बनिक योगिकों के एक नमोने को चुशको शुद्ध ऑक्सीजन की भाब में फॉपर्दो ऑक्साइड की उपस्तिती में 700 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है हाइडोजन आक्सिक रिथो कर पानी बनाती है और कार्बन से कार्बन डायोकसाइड बनता है उत्पन जल की मातरा ग्याद करने के लिए मिश्रन को निर्जल केलशियम क्लोराइड युक नली में से प्रवाहित किया जाता है और Karbon Dioxide की माक्रा का निर्धारन करने के लिए इस मिश्वन को Potassium Hydroxide के विलियन में से प्रवाहित किया जाता है कार्बनिक योगिक के नमूने में उफस्तित हाइडोजन का द्रविमान एक बटे नौ केल्शियम क्लूराइट के द्रविमान में रिथी और कार्बन का द्रविमान तीन बटे ग्यारा पोटेशियम हाइडो अक्साइट के द्रविमान में रिथी नाइट्रोजन नाइट्रोजन के आकलन की दू विदिया हैं जूमाविथी और केलडॉल विथी जूमाविथी नाइट्रोजन युक्त कारवनिक योगिक के ग्याद रवेमान को कार्बन डायोकसाइट के वातवरन में कॉपर आउकसाइट के साथ गर्म किया जाता है इस इस्तिती में कार्बन और हाइटोजन आउकसी क्रेथ होकर कार्बन डायोकसाइट और जल में परिवर्टित होते हैं और नाइटोजन मुख्यो होती है यदि अल्प मात्रा में नाइटोजन आकसाइट बनती है तो उन्हें गर्म कॉपर के तार पर प्रवाहित करके वापस अपचाहित कर लिया जाता है उत्पनल गैसों के मिश्रम को भट्टी के दोरा पोटेशियम हैटोजाइट विलियन में प्रवाहित किया जाता है पोटेशियम हैट्रोकसाइट कार्बन डायोकसाइट को अफशोशित कर देता है और नाइट्रोजन को नली के उपरी भाग से एकत्रित कर लिया जाता है कार्बनिक योगिक में नाइट्रोजन का प्रतिशत जिसका द्रवेमान M ग्राम है 28 गुणे B गुणे 100 बटे 22,400 गुणे M जहां B S-T-P पर नाइट्रोजन का आइदन है केलडॉल विधी केलडॉल विधी में नाइट्रोजन का निर्धरन अमोनिया कैस के द्वारा किया जाता है कार्बनिक योगिक को सल्फियूरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है कार्बनिक योगिक में उपस्थित नाइट्रोजन अमोनियम सल्फेट में परिवर्टित हो जाती है अमोनियम सल्फिट को सोडियम हाइडरोकसाइड के आधिके के साथ कर्म करने पर अमोनिया मुक्त होती है इस उत्पन होई अमोनिया को मानक सल्फियूरिक अमल के ग्यात विलियन में अफशूशित कर लिया जाता है उत्पाधित अमोनिया का अनुमान प्रती क्रिया में इस्तिमाल हुई सल्फियूरिक अमलिकी मात्रा से लगाया जा सकता है अमोनिया के अफ्शूर्शन के पश्चाथ अब चिस्ट सल्फियूरिक अमल को चार के मानक्विलियन द्वारा अनुमापे दिक्र लिया जाता है नाइट्रोजन का प्रतिशाथ 1.4 गुणे M गुणे 2, V और V एक बटे 2 का अंतर बटे कार्बनिक योगिक का द्रबेमार, यहां V बराबर H2SO4 का आयतन मिलिलीटर में, V एक बराबर NaOH का आयतन मिलिलीटर में, M बराबर H2SO4 की मोलारता. हैलोजन कैरियस विधी कार्बनिक योगिक की निश्चित मात्रा को कांच की एक नली में सधूम नाइट्रिक अमल के साथ सिल्वर नाइट्रेट की उपस्तिती में बट्टी में कर्म किया जाता है. इसे कैरियस विधी कहते हैं बने हुए सिल्वर हैलाइट को अलग करके धो कर सुखा कर तौल लिया जाता है हैलूजन का प्रतिशाथ X का परमान्विक द्रवेमान कुणा M1 गुणा 100 बटे Agx का आन्विक द्रवेमान कुणा M यहां M1, AgX का आन्विक दरवेमान और M, कार्बनिक योगिक का दरवेमान है सलफर कार्बनिक योगिक की ज्यातमाद्रा को एक नली में सधूम नाइतरिक अमल के साथ गर्म किया जाता है सलफर सलफियोरी कमल में परिवर्तित हो जाता है राप्त सल्फियोरी कमल को बेरियम क्लोराइड मिलाकर बेरियम सल्फेट के रूप में अवक्षिपित कर लिया जाता है अवक्षिप को छान कर धो कर दुखा कर तौल लिया जाता है सल्फर का पतिश्यत 32 गुणा M1 गुणा 100 बटे 233 गुणा M यहाँ M1 बने हुए पेरियम सल्फेट का द्रवेमान है और M कार्बनिक यैगिक का द्रवेमान है POSPHORUS फास्फोरस युक्त कार्बनीक योगी की ग्यात मात्रा को सधूम नाइट्रिक अमल के साथ कर्म करने पर उसमें उपस्थित फास्फोरस फास्फोरिक अमल में आउक्सिक्रेट हो जाता है इसे अमोनिया और अमोनियम मॉलिबडेट मिला कर अमोनियम फास्फेटो मॉलिबडे के रूप में अबक्षेपित किया जाता है, पासफोरस का प्रतिशात, 31 गुणा M1 गुणा 100 बड़े, 1877 गुणा M, यहां M1 अमोनियम पासफेटो मॉलिब्डेट का द्रवववयमान है, और M कारबनिक यौगिक का द्रवववयमान है, आक्सीजन किसी कार्बनिक योगिकों में आक्सीजन का प्रतिशत भिन्निता की विधी से ग्यात किया जा सकता है कार्वनिक योगिक में आक्सीजन की प्रतिशत्ता की गड़ना उसमें उपस्थित अन्ने तत्वों की प्रतिशत्ताओं के योग को सौ में से घटा कर निकाली जाती है कारबनिक योगिकों की एक निश्चित मात्रा को नाइटोजन गैस के प्रवाह में गर्म किया जाता है हुद्पन्य होई गैसों के मिश्रण को रक्त तप्त कोब पर प्रवाहित करने पर ऑक्सीजन गैस कारबन-मोनो-क्साइट में परिवर्तित हो जाती है अब इस गैसीय मिश्रण को आयोडीन पेंट आउकसाइड मिलाने पर कारवन मोनो आउकसाइड गैस कारवन डाई आउकसाइड में आउक्सिक्रित हो जाती है अभी क्रियाओं के नुसार आउकसीजन का प्रतिशत निम्न प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है 16 गुणा कार्बन डायोकसाइट का द्रपिमान बटे 44 गुणा कार्बनिक योगिक गुणा 100 क्या आप जानते हैं कार्बन सभी सजीवों में पाया जाता है कार्बन एक अधातु है ये अपने आप के साथ और कई अन्य रासाइनिक तत्वों के साथ आपंध बना सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोह राएं उर्धव पातन, क्रिस्टली करण, आसवन, विभेदी निशकर्षन और वन लेखन कार्बन योगिकों के शोधन की विदिया है कार्बनिक योगिक को कौपर दो ओक्साइट के साथ तीज गर्म करके उसमें कार्बन और हाइडूजन की उपस्तिती का पता लगाया जा सकता है नाइडूजन, सलफर और हैलूजन को सोडियम, संगलन, निशकर्ष के द्वारा पहचाना जा सकता है कार्बनिक योगिक के नमूने में उपस्तित हाइडूजन का द्रवेमान 1.9 केल्शियम क्लोराइट के द्रवेमान में वृत्थी और कार्बन का द्रवेमान 3.11 पोटेशियम हाइडूजन के द्रवेमान में वृत्थी कारवनिक यौकिक में नाइट्रोजन का प्रतिशत जिसका द्रविमान M ग्राम है निम्न है इसमें V STP पर नाइट्रोजन का आइतन है किसी कारवनिक यौकिक में हेलोजन का प्रतिशत X का परमानविक द्रविमान गुणा M1 गुणा 100 बटे AGX का आणविक द्रविमान गुणा M है जहां M 1 AGX का द्रविमान और M कारवनिक यौकिक का द्रविमान है किसी कार्बनिक योगिक में सल्फर का प्रतिशद 32 गुणा M1 गुणा 100 बटे 233 गुणा M है यहां M1 बने हुए बेरियम सल्फेट का द्रवेमान है और M कार्बनिक योगिक का द्रवेमान किसी कार्बनिक योगिक में फास्फोरस का प्रतिशद 31 गुणा M1 गुणा 100 बटे 1877 गुणा M है जहां M1 अमोनियम फास्फेटोम वॉलिबडेट का द्रवेमान है और M कार्बनिक योगिक का द्रवेमान है किसी कार्बनिक योगिक में आक्सीजन का प्रतिशत निम्न प्रकार से प्राप्ति किया जा सकता है 16 कुणा कार्बन डायोकसाइट का द्रवेमान बटे 44 कुणा कार्बनिक योगिक कुणा 100